नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ निर्मला और स्वागत है आपका मेरे किचन में। और मैं किचन में बनाने जा रही हूँ आज समोसे, जो बेहद सिंपल हैं और खाने में बेहद टेस्टी होते हैं। और अभी मौसम भी समोसों का ही है, बरसात का मौसम चल रहा है, इस टाइम कुछ ना कुछ चटपटा खाने का मन कर रहा है। तो आज बना रहे हैं समोसे, इसके लिए मैंने ले लिए है दो कटोरी मैदा। मैदा आप अपने नाप के अनुसार ले सकते हैं। उसमें थोड़ा सा डाला है नमक और कुछ डाली अजवाइन, जिसे मैंने हाथ से क्रश कर दिया है। आटे को अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद इसमें डालना है मोइन। मैंने देसी घी डाला है, आप रिफाइंड या तेल कोई भी डाल सकते हैं। और अच्छे से इसको हाथ से मसलना है। इसमें घी अच्छी तरीके से मिल जाना चाहिए। और देखिए मोइन इतना होना चाहिए कि हम हाथ से अगर इसका लड्डू बांधे ना तो अच्छी तरीके से बन जाना चाहिए इस तरीके से। और फिर थोड़ा थोड़ा पानी लेके इसमें आटा गूंदना है। और आटा मीडियम रहना चाहिए, न तो ज़्यादा सख्त होना चाहिए, न ही ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। तो आटा इस तरीके का गूंदना है, जैसे हम रोटी खाने के लिए आटा गूंदते हैं ना, उससे थोड़ा सा सख्त गूंदना है, जिससे कि हमारे समोसे अच्छे बने। इसके लिए ज़रूरी है कि हम आटे को थोड़ी देर के लिए रेस्ट दें। तो आटा गूंदने के बाद इसे 10-15 मिनट के लिए गीले कपड़े से या किसी बर्तन से ढक के रख दें, जिससे कि हमारा आटा अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा। तो मैं इसे ढक के रख रही हूँ और 10-15 मिनट के बाद हम समोसे बनाना शुरू करते हैं। अच्छा, जब ये आटे को रखना हो ना तो थोड़ा सा घी लगाकर थोड़ा सा मसल के फिर रखना है, जिससे हमारा आटा बहुत अच्छा बनेगा। तो मैंने इसमें थोड़ा सा घी लगा दिया है और अब ढक के 10-15 मिनट के लिए रख दिया है। और 10-15 मिनट के बाद देखिए हमारा आटा कितना सॉफ्ट हो गया है, बहुत ही अच्छा सेट हो गया है। इसे थोड़ा सा लोच लगाकर फिर इसकी लोइयाँ तोड़ेंगे। तो मैं इतना तोड़ना है कि हम जैसे पूरी बेलते हैं ना, इतना आटा लिया है, उसे थोड़ा सा ज़्यादा लिया है, क्योंकि हमें जितना आटा लेते हैं सेम उसी तरीके से ऐसे लोइयाँ लेके इनकी पेड़ी बना लेनी है और फिर एक एक करके इनको बेलना है। तो बेलना इस तरीके से है कि अंडाकार बेलना है, क्योंकि एक लोई में से दो समोसे हमें बनाना है। तो बीच का सेंटर देखते हुए हम बीच में से इसको काट देंगे और फिर इसके सारे साइड में पानी लगा देंगे अंगुली से, और फिर इसको सेम उसी तरीके से दूसरे पे भी पानी लगा देंगे और इसको इस तरीके से मोड़ लेना है। और इसको पानी लगा के मोड़ने से ये बीच में से हटेगा नहीं, और इसके कोने का भी थोड़ा ध्यान रखना है। इस तरीके से मोड़ के ऐसे शेप में आ जाएगा। और फिर इसमें हम मसाला भर लेंगे। तो मसाला आप हाथ से या तो थोड़े से इकट्ठे करके मुट्ठी में बंद करके आसानी से इसमें भरा जा सके। और जब मसाला आप भर लें तो इसको पीछे से ना एक सलवट लगानी है और फिर धीरे करके इसको एक कोनों को मिला देना है। और पानी हमने पहले ही लगा के रखा था तो ये अच्छी तरीके से चिपक जाएगा, बीच में से हटेगा नहीं। ये देखिए लग रहा है ना samosa. और इसी तरीके से हम बाकी के पेड़ियाँ बेल के उसकी भी समोसे के शेप में ले आएँगे और फिर उसमें मसाला भर देंगे। तो ये देखिए मैंने दूसरे में भी पानी लगा दिया है और इसको इस तरीके से मोड़ना है और नीचे से कोना भी अच्छी तरीके से दबाव देना है ताकि फिर बाद में फटे नहीं। और ये देखिए बन गया है और अब इसमें मसाला भर लेते हैं। मसाला भरने के बाद फिर इसको इकट्ठा करके बंद कर देंगे और सेम इसी तरीके से हम सारी पेड़ियों में बेल कर उसमें मसाला भर देंगे और फिर उनको तलेंगे। तो तलते टाइम एक बात ध्यान रखनी है कि इनको कम से कम 10-15 मिनट के लिए ना बना के रख लीजिए और उसके बाद अगर आप आप तलेंगे तो बहुत ही ये आपके समोसे बनकर तैयार होंगे। तो मैंने तेल चढ़ा दिया है और इसको हल्का गर्म रखना है, ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है, गैस की फ्लेम को लो रखना है और एक एक करके इसमें सारे समोसों को डाल देना है और इसे थोड़ी देर के लिए बिल्कुल नहीं हिलाना है। और जब इनमें थोड़े थोड़े क्रंचीपन से आने लग जाए उसके बाद थोड़ा इनको हिलाना है और फिर इनको पकने देना है। जब ये नीचे से थोड़ा सिक जाए तो इनको फिर पलट देना है इस तरीके से और फिर इनको फिर सिकने देना है। उसके बाद क्या करना है कि गैस की फ्लेम को मीडियम कर देना है, फिर धीरे धीरे इनको सिकने देना है। तो इसे सिकने में कम से कम पाँच से सात मिनट लगेंगी एक बार में एक बैच को बन तैयार होने में। ये देखिए इस तरीके से। और हमारे समोसे बहुत अच्छे, देखिए कितना अच्छा कलर आया है और कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। जब ये अच्छी तरीके से बन जाए तो क्या करना है, इनको निकाल लेना है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और ये समोसे वाली रेसिपी आपको कैसे लगी ये भी कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा। हमारे एक बैच के समोसे बनकर तैयार हो गए हैं, अब दूसरा राउंड कर लेते हैं। तो इनको भी सेम उसी तरीके से अब गैस की फ्लेम को लो फिर से कर देनी है और फिर एक एक करके सारे फिर से डाल देने हैं। और जब ये एक साइड में पक जाए तो इनको पलट देना है और पलटने के थोड़ी देर पकने के बाद फिर इन गैस की फ्लेम को फिर से मीडियम कर देनी है और सेम उसी तरीके से पका इनको अच्छी तरीके से तल के फिर निकाल लेना है। तो हमारे इस तरीके से सारे समोसे बनकर तैयार हो गए हैं। ये समोसे की रेसिपी आपको कैसे लगी कृपया कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताइएगा। समोसे जो आपको देखने में अच्छे लग रहे हैं वो खाने में बेहद टेस्टी हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बिल्कुल पककर बनकर तैयार हो गए हैं। इन समोसों को आप किस चीज़ के साथ खाना पसंद करेंगे ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम तो इसे इमली की चटनी के साथ खाएंगे और आप किस चीज़ के साथ खाना पसंद करते हैं, समोसे की रेसिपी आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।